हेलो फ्रेंट्स मैं संधार संद्याल आज आपको मेथि की सबजी बनाने की तरकीव बता रही हूं कि कैसे हम घर में बिना मिट्टी के मेथि की सबजी को उगा सकते हैं तो आप प्लीज देखिए और प्लीज अगर आपको हमारा चैनल अच्छा लगे तो इसे प्लीज सब्सक्राइब एंड डाइक एंड कमेंट्स जरूर कीजिएगा यह हमने मेथी भिगव रखी है कल रात को हमने भिगव थी और आज यह भिगव के हमने बहार निकाल दिये और इसे अच्छी तरह से हमने पानी को सुखा दिया है अब इसे हमने छेद वाले बटन में रखना है दो तिन दो दिन के अंदर इसमें अंकुरित बीज हो जाएंगे और इसमें गीला कप्रा रखके हमें धाक देना है इस तरह से हमें इसमें गीला कप्रा रखना है अभी फिलाल यह मैंने गीला नहीं किया है पर आप करूंगे तो यह फिलाल अभी आपको बता रहे हैं कि इस मेथी बोई थी इसके बीज देखे कैसे अंकुरित हो चुके हैं और इसमें पूरी तरह से अंकुर आ चुके हैं देखे कितने प्यारे लगती है इसके नीचे ये बाउल में हमने पाने डाल रखा है इसमें पाने तीन-चार दिन के अंदर रोज बदलना है पड़ेगा आपको तीन-चार दिन में बोज रोज भी नहीं बदलना इसमें मेति की जड़ें देखे कैसे आ चुकी है इतनी लंबी-लंबी हुई है इसमें अच्छी तरह से मेति होग जाएगी अभी मैंने फिलाल छोटे वरतन में की है ये ट्राइ करने के लिए था मैंने बड़े वरतन में आ पेटी थी पेटी में घर खा है तो आप प्लीज इसको देखे कैसे गरना और फिर इसे भी गिले कपड़े से धाक के रख देना आपकी मेति 6-7 दिन में छोटी-छोटी पतियां देना शुरू करतेंगी तो आप ट्राइ कीजिए घर में जिससे हमें बहार उर्वरा की लेनी प्लीज आप अपने घर में ही खुद ऐसी छोटी-छोटी टोकुरियों में छेद वाले भरतन में ऐसी चीजों में आप मेति को उगा सकते हैं पर ध्यान रखेगा नीचे पानी रखना जहुरी है अभी फिला मैंने कम पानी रखा है अब धीरे थोड़ा सा उपर मेति होर ब जरूर कीजेगा प्लीज सब्सक्राइब माइ चैनल थैंक यू जरूर कीजेगा बबाई